वीडियो हम बात करने वाले हैं हाइबरनेट यूटिल के बारे में। तो बेसिकली यूटिल का मतलब क्या होता है कि जिस तरीके से हम यहाँ पर इस सेशन की ऑब्जेक्ट को क्रिएट कर रहे हैं, इस तरीके से अपने को क्रिएट नहीं करना है। क्यों? क्योंकि उसका रीजन है। सपोज करिए यहाँ पर आपको एक टाइम में तो सिंगल एप्लीकेशन एक छोटा सा, इसलिए यहाँ पर हम सिंपली क्रिएट कर रहे हैं, लेकिन हमारे इस एप्लीकेशन में मल्टीपल टाइम रिक्वायर है, एटलीस्ट थाउजेंड टाइम। तो अपने को सेम कोड जो है थाउजेंड टाइम लिखना पड़ेगा इस सेशन के ऑब्जेक्ट को गेट करने के लिए थाउजेंड टाइम। सो ये हमारा क्या हो जाएगा, कोड रिडंडेंट हो जाएगा कि कोड डुप्लीकेसी हो रहा है बार बार। तो इस चीज़ को क्या करेंगे, इतने चीज़ को अपने को एक सेपरेट क्लास में लिखेंगे और जब भी अपने को नीड पड़ेगा तो सिंपली अपने को गेट कर लेंगे, क्योंकि हम जानते हैं कि जो सेशन फैक्ट्री होता है एक हैवी ऑब्जेक्ट है, हैवी ऑब्जेक्ट, इसको बार बार क्रिएट करेंगे, इससे क्या होगा, हमारा जो एप्लीकेशन की परफॉर्मेंस है वो स्लो डाउन हो जाएगी। तो अपने को इस चीज़ से बचना है। तो इसके लिए क्या करेंगे, एक सेपरेट क्लास में क्रिएट करेंगे और वो जो ऑब्जेक्ट क्रिएट होगा एक ही बार होगा और जब भी हमें रिक्वायरमेंट होगा सिंपली उस ऑब्जेक्ट को हम रीयूज कर सकते हैं। ओके, तो इसके लिए सिंपली क्या काम करेंगे, एक यूटिल पैकेज में क्रिएट करेंगे। तो इसके लिए हमने क्या किया है, सिंपली एक मेवन के प्रोजेक्ट क्रिएट किया है। तो यहाँ पर देखो, और इसके अंदर हमने दो dependency Hibernate core and MySQL connector की जार को यहाँ पर हमने दो डिपेंडेंसीज को ऐड कर दिया और यहाँ से एक एंटिटीज क्लास लिया जिसका नेम मार्क एज एंटिटी कर दिया, table name former underscore tab दे दिया, क्लास नेम हमारा फॉर्मर है, यहाँ पर आईडी हमने मार्क कर दिया और इसकी जो आईडी जनरेट होगी भी हाइबरनेट हमें दे, और दूसरा हमारा वेरिएबल है नेम एंड एड्रेस और इसके करस्पॉन्डिंग हमने सिंपली गेटर सेटर को क्रिएट कर दिया है। इतना काम कर दिया। Then इस पर्टिकुलर हम फॉर्मर क्लास को हम कॉन्फ़िगरेशन फाइल में मैप्ड कर दिया है। इस पर mapping class equal to com dot app dot hive dot entity former fully qualify name pass कर दिया। और यहाँ से हम MySQL driver DB use कर रहे हैं, इसलिए उसके करस्पॉन्डिंग हमने यहाँ पर driver class, URL, user name, password and dialect MySQL का पास कर दिया। और हम यूज कर रहे हैं MySQL 8, इसलिए यहाँ पर MySQL 8 dialect कर दिए हैं सिंपली पे। ओके, एंड यहाँ पर H B M to D D L auto update रखा है बेसिकली हमने। ओके, तो सभी फिलहाल के लिए इसको हम अभी क्रिएट कर देते हैं। अब क्रिएट का मतलब क्या हो कि जब बार हम एप्लीकेशन चलाएंगे वह बार ये पर्टिकुलर टेबल को क्रिएट करेगा, वेदर टेबल एग्जिस्ट कर रहा है और नहीं कर रहा है, ये पर्टिकुलर को ड्रॉप करेगा, then new table को क्रिएट करेगा। सो अंडर एसक्यूएल जो भी हाइबरनेट क्वेरी यूज करेगा वो पर्टिकुलर क्वेरी अपने को कंसोल पे दिखाएगा, इसलिए इस प्रॉपर्टी को हमने यूज किया है। ओके, और यहाँ से अपने मेन क्लास में सिंपली कॉन्फ़िगर को ऑब्जेक्ट क्रिएट किया और यहाँ पर configure C F G dot configure method किया। ये कॉन्फ़िगर मेथड क्या काम करता है, जो भी हमारा ये कॉन्फ़िगरेशन फाइल है ना, इसको ये लोड करने का काम करता है। यहाँ पर मैं मेंशन नहीं किया, मेंशन क्यों नहीं किया, क्योंकि जो हमारा पर्टिकुलर कॉन्फ़िगरेशन फाइल है वो Java dot S R C main Java के अंदर है, तो इसलिए बाय डिफॉल्ट यहाँ से उठा लेता है। लेकिन इसके अलावा कहीं दूसरा लोकेशन पे होगा तो अपने को पर्टिकुलर लोकेशन को यहाँ पर स्पेसिफाई करना पड़ेगा। Then with the help of C F G हमने यहाँ पर लिखा बिल्ड सेशन फैक्ट्री। ये क्या काम करता है, सेशन फैक्ट्री को अपने को ऑब्जेक्ट दे देता है और इस सेशन फैक्ट्री की ऑब्जेक्ट की हेल्प से यहाँ पर हम इसके पास एक मेथड है ओपन सेशन, तो इसको यूज किया है। Then ये क्या काम करता है, अपने को सेशन का ऑब्जेक्ट क्रिएट कर देता है, तो यहाँ से अपने को सेशन मिल जाता है।
ओके, अब इस तरीके से अपने को उसको कोडिंग नहीं करना है। क्यों? क्योंकि मान चलिए यहाँ तो हम एक टाइम यूज़ करें, जब हमारा एप्लीकेशन बहुत बड़ा हो जाता है तो वहाँ पर मल्टीपल टाइम इसी चीज़ को हम बार बार कोड लिखेंगे तो हमारे लिए कोड रिडंडेंट हो जाएगा और इससे हमारा एप्लीकेशन का परफॉर्मेंस डाउन हो जाएगा। ये जो हमारा सेशन फैक्ट्री है ना, एक हैवी वेट ऑब्जेक्ट है, तो मोर मेमोरी ऑक्यूपाई करेगा, it means performance slow down होगा। तो इस चीज़ को ओवरकम करने के लिए हम क्या काम करेंगे, सिंपली एक यूटिल पैकेज क्रिएट करेंगे और वहाँ से हम जब भी अपने को रिक्वायर हो सेशन फैक्ट्री को ऑब्जेक्ट को गेट कर लेंगे। ओके, तो सिंपली यहाँ पर एसआरसी पे आएंगे और यहाँ पर ऐप पे राइट क्लिक करेंगे और यहाँ से क्लास पे क्लिक करेंगे और सिंपली अपना क्लास का नाम दे देंगे हम हाइबरनेट यूटिल। यहाँ पर हमने क्लास का नेम दे दिया एंड यहाँ से जो हमारा पैकेज लेता है उसको सिंपली यूटिल पैकेज के अंदर रखते हैं कि स्टैंडर्ड मेंटेन करते हुए। ओके, और ये पर्टिकुलर हमारा क्लास क्रिएट हो गया और इस क्लास में हम वेरिएबल लेते हैं प्राइवेट और वेरिएबल एज हम स्टेटिक डिफाइन करते हैं। ओके, और ये हमारा वेरिएबल जो रहेगा वो रहेगा हमारा सेशन फैक्ट्री, सेशन फैक्ट्री और इसको सिंपली देते हैं रेफरेंस वेरिएबल करने में इसका देते हैं फैक्ट्री और इसकी जो इनिशियल वैल्यू है वो नल से इनिशियलाइज कर देते हैं। ओके, एंड इसके बाद हम क्या काम करेंगे, एक स्टेटिक ब्लॉक क्रिएट करेंगे और स्टेटिक ब्लॉक में सिंपली इसके ऑब्जेक्ट को क्रिएट करेंगे। अब स्टेटिक ब्लॉक ही क्यों? क्योंकि हम जानते हैं कि जब भी हमारा जेवीएम स्टार्ट होता है एग्जीक्यूशन करना तो सबसे पहले वो स्टेटिक ब्लॉक को एग्जीक्यूट करता है। ओके, जैसे हमारा एप्लीकेशन चालू होगा तो उसके बाद जितने भी स्टेटिक ब्लॉक हो उसको एग्जीक्यूट करता है, देन आगे का प्रोसेस वो स्टार्ट करता है। इसीलिए तो हम चाहते हैं जैसे ही हमारा एप्लीकेशन चालू हो तो क्या काम करे, सबसे पहले सेशन फैक्ट्री को ऑब्जेक्ट कर दे और जहां पर भी इसको रिक्वायरमेंट होगा सिंपली इसे कॉल करे, वो उसको सेशन फैक्ट्री की ऑब्जेक्ट मिल जाएगा। तो इट मीन्स क्या हुआ कि उसकी होल लाइफ साइकिल में वो पर्टिकुलर ब्लॉक स्टेटिक ब्लॉक एक ही बार एग्जीक्यूट होता है। इट मीन्स क्या हुआ कि इसका एक ही ऑब्जेक्ट क्रिएट होगा, बार बार हमें ऑब्जेक्ट क्रिएट करने की जरूरत नहीं पड़ेगा, इसलिए इसको स्टेटिक ब्लॉक में हम इसको क्रिएट करते हैं। ओके, देन यहाँ पर लिखते हैं फैक्ट्री एंड फैक्ट्री देते सिंपली यहाँ पर न्यू, यहाँ पर देते हैं कॉन्फ़िगरेशन हम यूज करेंगे। ओके, कॉन्फ़िगरेशन जो हमारा O R G dot hibernate dot C F G configuration particular package से आना चाहिए, डॉट कॉन्फ़िगर यूज कर देंगे। कॉन्फ़िगर पे अगेन हम लगा देंगे बिल्ड सेशन फैक्ट्री। अभी जो हमारा बिल्ड, ये क्या करते हैं, मेथड चैनिंग कर दिए। पहले हमारा कॉन्फ़िगरेशन क्रिएट हुआ, देन उसको पर्टिकुलर हमारा कॉन्फ़िगरेशन फाइल को लोड कर देगा। अगर सपोज करिए कि हमारा कॉन्फ़िगरेशन फाइल अगर दूसरे कोई लोकेशन पे होगा तो अपने को वहाँ पर उसको लोकेशन को पास कर देंगे। तो अभी के लिए हम सिंपली यहाँ पर इसको पास करते हैं, वैसे बाय डिफॉल्ट भी उठा लेता है लेकिन तब भी मैं पास कर देता हूँ। ओके, तो सिंपली यहाँ पर लेते हैं hibernate dot C F G dot X G M L, ये हमारा कॉन्फ़िगरेशन फाइल का नेम है, यहाँ से आप देख सकते हैं hibernate dot C F G dot X G M L, ये हो गया। ओके, देन यहाँ से एक मेथड को क्रिएट करता है। अब क्या हो गया कि जैसी क्लास एग्जीक्यूशन होगा इस पर्टिकुलर फैक्ट्री का वैल्यू यहाँ से इनिशियलाइज हो जाएगा। ओके, एंड यहाँ से हम एक मेथड को डिक्लेयर करते हैं, तो जिस मेथड का नाम रहेगा, मेथड हमारा पब्लिक टाइप रहेगा एंड पब्लिक स्टेटिक मेथड रखेंगे, और जो मेथड हमारा रिटर्न करेगा वो हमारा रहेगा सेशन फैक्ट्री बेसिकली। एंड यहाँ लिखेंगे गेट फैक्ट्री, केवल हम यहाँ पर मेथड का नेम दे देते हैं। ओके, फैक्ट्री ये हमारा मेथड का नेम हो गया, तो ये हमारा मेथड हो गया। इस मेथड का सिंपली यहाँ से रिटर्न क्या करेंगे, रिटर्न टाइप हमारा फैक्ट्री रहेगा यहाँ से बेसिकली, तो यहाँ से रिटर्न कर देगा फैक्ट्री। ओके, ये हमारा मेथड का हो गया यहाँ से। अब क्या काम करेंगे, देखिए सिंपली जो हमारा ये कोड बार बार हम यूज कर रहे थे इसको अपने को यूज ही नहीं करना है। ओके, तो इस पूरी लाइन को अभी हम कमेंट कर देते हैं। ओके, एंड यहाँ पे लिखेंगे सिंपली हाइबरनेट यूटिल क्लास, जो हमारा ये क्लास था उसका नेम लिखेंगे। सिंपली यहाँ दे देंगे हाइबरनेट यूटिल, ये देखिए पैकेज आ गया हमारे इस particular util dot get factory, इसके पास मेथड है, इसको कॉल किए और सिंपली अपने को ये फैक्ट्री रिटर्न कर दिया। तो पूरे अब एप्लीकेशन में जब भी हमें रिक्वायरमेंट होगा तो सिंपली इसको कॉल करेंगे और यहाँ पर देखिए फैक्ट्री का एक ही ऑब्जेक्ट क्रिएट है रहा है, वो ऑब्जेक्ट कहाँ से आ रहा है, यही वाला ऑब्जेक्ट अपने को यहाँ से पास कर दे रहा है। तो ये heavy bad session factory object था। अब इसके बाद हमने जो भी ऑपरेशन परफॉर्म करना है वो ऑपरेशन परफॉर्म कर सकते हैं और सेव करते हैं। इस पर्टिकुलर को हम सेव करते हैं एंड इसको रन करते हैं और देखते हैं हमारा डीबी में रिकॉर्ड सक्सेसफुली सेव हो रहा है कि नहीं। तो सिंपली यहाँ से आते हैं अपने माई पर, ये हमारा माई हैबिट यहाँ पर डाटाबेस का नेम है, इसके अंदर कोई भी टेबल नहीं है प्रेजेंट टाइम में। ओके, अब देखिए यहाँ पर ये अनवांटेड हमारा इंपोर्ट है, इसको रिमूव करने के लिए यहाँ पर सिंपली लिखिए कंट्रोल शिफ्ट ओ, तो अनवांटेड जितने भी इंपोर्ट होंगे वो पूरे पूरे रिमूव कर देगा। ओके, और जो रिक्वायर होगा उसको फेच कर लेगा। सिंपली यहाँ से आते हैं रन एज जावा एप्लीकेशन पे, सिंपली यहाँ से हम हिट करेंगे और इसको रन कर दिए और वेट करते हैं हमारा प्रोग्राम रन हो। ओके, तो यहाँ देखिए हमारा सक्सेसफुली हमारा ये रिकॉर्ड सेव हो गया। तो सबसे पहले काम किया कि चेक किया कि पर्टिकुलर टेबल अवेलेबल है कि नहीं, अगर है तो उसको उसने कहा ड्रॉप करो। देन उसके बाद इसने टेबल को क्रिएट किया, देन उस पर्टिकुलर टेबल में रिकॉर्ड को इंसर्ट कराया। तो ऐसे हाइबरनेट जो क्वेरी को चलाया है ये पूरे पूरे यहाँ पर थी, ये तीन क्वेरी। पहले इसने चेक किया कि पर्टिकुलर टेबल है, अगर है तो उसको ड्रॉप करो। देन उस पर्टिकुलर टेबल को क्रिएट किया, क्रिएट करने के बाद देन उस पर्टिकुलर टेबल में वैल्यू को इंसर्ट करा दिया है। ओके, देन यहाँ से हम अपने डीबी पे इसको रिफ्रेश करते हैं और रिफ्रेश के बाद देखिए यहाँ पर फॉर्मर टैब नाम का ये हमारा आ गया। तो सिंपली इस पर राइट क्लिक करते हैं और तो देखिए हमारा से पर्टिकुलर रिकॉर्ड यहाँ पर ही आ गया, वन आईडी हमारा आ गया, एड्रेस बिहार आ गया, नेम है श्याम आ गया। तो इस तरीके से सेव कर सकते हैं। ओके, अब जब कोई होल कॉन्सेप्ट समझ रहा हो कि कैसे हम हाइबरनेट के यूटिल को क्रिएट करके सेशन फैक्ट्री को अगेन अगेन ऑब्जेक्ट क्रिएट करने से बच सकते हैं और अपनी एप्लीकेशन के परफॉर्मेंस को इंक्रीज कर सकते हैं।